हालो दोस्ते वेलकुम तो माई यूटूब चैनल स्टेडी विद निया तो मैं आज आपको जो बतानी वाली हूं वह ग्यान समाज इसे पहले मैं आपको हे और § कवर लिएक सब्सक्राइमाय कर लीए मतलई तीज़िख सब्सक्राइब में अबनाहं एक सब्सक्राइब कर दो इसमर्च क्यां aumento जो आज विस्कस करएं वह मैं फूरा व्यान्स बडा कुछ अलग नहीं पढ़ा प्रोपर पढ़ा दिए अगर जिसको भी कोई धिक्कत आती है जो कमेंट कर सकता है कि मुझे और टॉपिक कोवर करने वाली है मैं बस में टॉपिक कोवर कराऊंगे आगी कि एकाम तक जो भी यूनिट वगरा है सबसे जो पेपर में आते हैं या जो इंप्वर्टेंट है ने मिलकर शुक्ति अस्त हुआ ग्यान समाज है वैसे ओर classic समाजनी बाथ करें जो कि समाज करेंसे एक से आधिक लोगों के समय में से मिलकर बनें एक बड़ा सा समय कहते हैं। चुकि इंसान अपने डेली की अक्टिविटी करता है काम कज करता है तो वह सब पूछ उसी में आ जाता है सुचर समाज जी वारे हम कल बताई चुके कि इसमें निर्धारक क्या है सुचर समाज के अवरोदों के पर बात करने पड़ेगी और इसके पांच अवरोद होते हैं त कक नम युing को आम आते हैं का निए ख्ञान समाज या समाज क्या है किस परकार से इसका च्पेवासत किया गया है और क्या कैस्त्या अविक्र लक्षाल है या ग्यान पर आधायत अर्थवस्त्ता चारिंए vanavya कर टेदे लेशे between आपको पढ़ना तो पढ़ेगा अगर आपको लगता है कि मुझे एक लाइन को समझाना है तो वो मुश्किल हो जाएगा लेकिन हाँ मैं आपको बस छोटे-छोटे पहनी में सब कुछ बताती जाओंगी तो आप इसमें पढ़ करके समझ सकते हैं कि आखर ये कहना क्या चाते ह मानव के बहत्व बनाई कि उ सकते हैं जो एक ग्यां वह समाज समय करता है कि कि याले के सभी होत्त आब साजह करता है और उप्रम्त करवाता है जिसको प्रियुगमाना विस्तेती में सुधार के लिए कह जाता है एक ज्ञान समाज एक सूचना समाज से इस मायने में भीन हो सकता है कि जो ज्ञान समाज है वो सूचना संसाधनों में बदनने का काम करता है जो समाज को प्रभावी का पूरे मानव इत्यास में मौझूद रही है तो हम क्या सकते हैं कि जो ज्ञान समाज का विचार है वो डेटा निर्मार और फिर सूचना प्रिसार में व्यापक व्रद्धी पर अधारित है जो कि सूचना प्रोध्धोगी की कि नव प्रवर्तन का परिणाम है और हम इगनों की बुक्य कोडिंग कहें कि इगनों की बुक्याना चाहता है कि आर्थिक विरद्धी एवं रोजकार के पर्मुक संसादन एवं उत्पादन के घटक के रोप में ज्ञान के दुआरा वर्तमान समाजिक सरस्ना का रुपांतरा नहीं प्रगति सील आध्मिक जिसमें ग्यानिक महत पुड़ एवं निर्नाइक भूमिका निवाता है वे अपनी शुरुवात में प्रियोग साला की प्रिस्तिती को सुनिश्चित करता है अगर हम कहें कि जो मासमाज है समाज की रचना है वो ग्यान के ही द्वारा होती है यह बढ़ी आसानी और तथक ग क्याता है कि जो किसी ग्यान के अंदर अधर खोङोर व्यक्ति द्वारा णिर्मित ग्यान पर जोड़ दिया जाता है whilst ग्यान होता है हो पूरहता ही लोगों के अंदर ही मौनजूड हला है जो सबसे बड़ी समपत्ती है वह उसके लोग है यह ऐसा संसादन है जिसका बहुत कम मात्रा में उप्रोग किया जाता है जो किसी भी देश की बड़ी सफलता प्राफ्त करने के लिए अतिविक सिदेशों की खड़े होने का अफसर प्रदान करती है तो घ्यान समाज का जो राइटर है उन्होंने अलग अलग परिभासा इसकी दी है यहां इस्टी नौव ने भी अपनी परिभासा दी है तो तो इनकी परिभासा को भी हम चलो आगे देख लेते हैं कि यह क्या कहना चाहते हैं कि जो एक ऐसा समाज जिसकी अपनी संपूर के लिए वधी गठन के संसाधन ग्यानिकती महत्पूर में निर्नाइक भुमिगा का निर्वहन करता है नव ग्यान हेतु प्रेना देता है तो इसको इस्टी नौव यही कहते हैं कि जो यह है कि एक महत्पूर भुमिगा निवाता है ग्य में और यहां कि अभी लक्षन की बात करें थकिल्ष है तो ग्यान के क्या अभी लक्षन है कि जो ग्यान समाज रहे हैं उसके कैई कह बात का सभसेन है सर्व पर्थम कि सभी छेत्रों में नवो उत्पन ग्यान का ब्रत परिनाम है जो नियंतर वेस्टी तोरा जो कि हर दिन बढ़ता ही जा रहा है और चरम घातिरों में व्रद्धी कर रहा है मतलब कि लगातार बढ़ने पर ही है जो कि ग्यान है लोगों में जो इसके समस्प्रका है और सुचन चार पदगी के यह सब भी आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए हैं तो यह सब भी हमें आपस में एक साथ जोनने की बात करते हैं तो आगे इनोंने बताई पूर्ण ग्यान समाझ कि सभी लोग रखते हैं वह सुचन ग्यान मुक्त संबंध अधिगम इसके इसके करते हैं ज्यान अधायत समाज की स्थापना इसे वह वाचनी और आगामे भविश्य के लिए अवलोकन करेंगे कि एक एवल संबंध समाज के बात करें तो ऐसा भी का जाता है कि समाज की सथापना एक राजन्तिक प्रक्रिया है इससे राजन्यातिक नवन्यां लेने और ऐसा कहा गया है कि जो ज्ञानादाइत समाज का जो उत्पक का अर्थ है वे संपूर अर्थ वस्ता है वन सुरक्षित पुशल कार्डे पर बलकों हमेशा बढ़ती हुई मांग है और इस संबत में का ध्यान देने बात यह है कि जो भर सकार दुवारा राष्टे ज्यान आय करे देनी थाने शिलारे पिताक हुए है कि पर टेकर दिया गया है इसने अपने रिब्पोर्ट जमा कर दिया चो कि हम यहां घ्यान आदाइश हमाज के दूरर प्ले जाए गे बीस ही में शोकिया गए यहां राज जनेटिक के बारे में बदाये रथिजाए पढ़े यहीं अर्थ्यव्वस्ता के बादी में बाढनी पहला मैं कुछ अलब से से लाünde इवेक्षक्यार्थ यहीं थे कुष्या मुझें घडिया चाहिन अर्थ वश्ता के विश्ता को सोफिते अरब की ची आयब हो इसचे विफ सब्केशों अधिर्थेवस्ता नेहीं बनाने के लिए वी घ्यान अधायित अर्थेवस्ता के लिए महत्मुत भिभिन प्रकाल है कि क्या क्यूं कैसे किस पर्कार ज्यांतर हैं कि हमें ये जानना चाहिए कि क्यों आपसक्त तो अन्य परकार भी हमें इसके दिखने को मिलते हैं अगर जो कि सबसे पहले विकास वित्रन विकास अंगञतन फिरयोग किया है कि यह आदानीत अर्थवस्ता है को नई अर्थवस्ता ko दोने अर्थ वस्तार के रूप में देखा जाता है और उक्रोंस के अन आलको hu इतने में ही बताया है बस मैंने क्या किया है कि आपको अपनी भासा में थोड़ा समझाने का प्रियास किया है वर्डों को जूनकर और आगे बात करते हैं कि इसके इन्होंने कुछ संकित बताये हैं संसोधित संसंकित ये की ग्यान निवेस, अंतमापन, ज्ञान इस्टॉप, परवह, ग्यान नेटवर्क तो यह इन्होंने इस सब आप इसमे बता सकते हैं कि आजे हैं कि विंग्र कि भी कासियल्टेशने के पुझी के लिए पूंछी करने सकते पनुझी को पर attends करती है और समाजिक समरूपता को प्रसाहिद करती है जो ज्ञान की समपति है विकासिल देश्टों को सकती साली अर्थ वगेस्टा के रूप में उभारने कम कीमत वाले स्रम मुक्ति दिलाते हुए बढ़ते हुए उत्पादक्ता और आये को साथ आगे आने में सक्षम बनाए जो ज्ञान है वागेजल करके ब्रद्धी करेगी एकनौमिक बढ़ाएगी विकासिल देश्टों की बारे में बात कर जहें तो आज का ये टॉपिक हाई खतम होता है और ये यूनिट वन भी यहीं खतम हो जाते है का ये जसमें हमने पुरा कवर कर लिया है सुचर समाज ग् अगले टॉपिक के साथ ले करके आए अगला टॉपिक के हाई है कि पुस्तकालों के परकार तो पुस्तकालों के हम परकारों के बारें बात करेंगे ठीक और अगर वीडियो पसंद आई हो तो या लाइक सब्सक्राइब करें क्रिपे करके